Hello guys, welcome back to आपका अपना चैनल SHAPERS EDUCATION। मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर, आपका बड़ा भाई CA Mohit Taparia। और इतने लोगों के मुझे मैसेजेस आए, सर इकोनॉमिक्स बहुत पढ़ लिया, सर ओसी बहुत पढ़ लिया, सर हमें अकाउंट्स के पार्ट टू में बहुत दिक्कत आ रही है। और मैंने ये सोचा कि भैया अकाउंट्स के पार्ट टू में दिक्कत आ रही है, वो भी अभी तक ये कैसे पॉसिबल है यार। अकाउंट्स का पार्ट टू पूरे अकाउंट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। और मजे की बात ये बताता हूँ, ये सिर्फ आपके ट्वेल्थ बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ट्वेल्थ बोर्ड के बाद अगर आप आगे कोई भी पढ़ाई कर रहे हैं भैया, कंपनी अकाउंट से ही है, आगे जाके पार्टनरशिप तो लोग भूल जाएंगे। मेन काम होता है कंपनी के अकाउंट्स को सीखना। आप सीए करें, आप एमबीए करें, सारी जगह आपको ये अकाउंट्स काम आने वाले हैं। तो अभी तक आपको कैसे पार्ट टू में प्रॉब्लम हो सकती है भैया, वो प्रॉब्लम मुझे सॉल्व करना पड़ेगा ही पड़ेगा। और इसलिए मैंने एक बार के लिए बाकी सारे सब्जेक्ट छोड़ दिए और पहले मैं आपके लेके आ गया हूं, आपके लिए स्पेशली लेके आया हूं अकाउंट्स के रिवीजन सेशन, जिसको हमने कहा है रीस्टार्ट सीरीज। इस सीरीज के तहत मैं आपको सबसे पहले पार्ट टू का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर करवा रहा हूं। पता नहीं वैसे ये चैप्टर मुझे बड़ा इजी लगता है, मार्क्स के वाइज से देखो तो गजब स्कोरिंग चैप्टर है, बट फिर भी ये चैप्टर बच्चों को बड़ा परेशान करता है। इसलिए मेरा टास्क है कि इस चैप्टर के मैं आपको लगातार तीन दिन तीन वीडियोस बना के दिखाऊंगा, जहां पे मैं आपको इस चैप्टर को तीन पर्टिकुलर वीडियोस में पूरा का पूरा चैप्टर खत्म करने में आपको हेल्प करूंगा। और तीन दिन के बाद में आपको मुझे फिर से जवाब देना है कमेंट सेक्शन के अंदर कि सर मेरा ये चैप्टर अब हो गया है। ये जिस दिन मुझे जवाब मिलेगा उस दिन मुझे लगेगा कि भैया मेरी मेहनत कहीं ना कहीं पहुंच रही है, कहीं ना कहीं मेरी मेहनत काम आ रही है। आपको नहीं पता, जेन्युइनली बताता हूं, यूट्यूब पे जब हम पढ़ाते हैं it is very very difficult to teach because we lack personal contacts. हमें नहीं पता कि हमारा बताया हुआ नॉलेज आप तक पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। और जब कुछ बच्चे हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बताते हैं कि सर आज मैंने ये चैप्टर कर लिया, सर आज मैंने ये टॉपिक कर लिया, आज मेरे स्कूल में ये एग्जाम था, मैंने ये एग्जाम के लिए रिवीजन सीरीज को फॉलो किया, मेरा रिवीजन सारा अच्छा हुआ। कितने बच्चे मुझे अपने मार्क्स भेजते कि सर मेरे इकोनॉमिक्स में इतने मार्क्स आए, सर मेरे अकाउंट्स में इतने मार्क्स आए। जेन्युइनली बताता हूँ, उस दिन ये जो कमी होती है ना पर्सनल टच वाली, वो पूरी हो जाती है। सो, आपसे भी रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप मेरे वीडियोस देख के पढ़ रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि SHAPERS EDUCATION और ये मोहित सर आपके किसी भी काम आ रहे हैं, तो जरूर से कमेंट सेक्शन में हमें बताइए। अच्छा है तो भी बताइए भैया, बुरा है तो भी बताइए, कहाँ फर्क पड़ता है। आप अगर बताएंगे हमें लग रहा है हम उसको करेक्ट कर सकते हैं, ऑफकोर्स हम कोशिश करेंगे, और अगर हमें लग रहा है हम और बेहतर कर सकेंगे तो आपके लिए जान हाजिर है भैया। तो चलिए आज मैं सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर लेके आया हूं, जिस चैप्टर का नाम है अकाउंटिंग फॉर Share Captial। मैंने एक तरफ आपकी टेक्स्ट बुक खोल के रखी है कि मैं आपको टेक्स्ट बुक के टॉपिक वाइज, टेक्स्ट बुक के इलस्ट्रेशंस, टेक्स्ट बुक के एग्जाम्पल्स मैं आपको करवाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को अभी तक टेक्स्ट बुक भी क्लियर नहीं हो रही है। तो हमारा सबसे पहला टास्क है हमें टेक्स्ट बुक को अच्छे से क्लियर करना, अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Share Captial चैप्टर के साथ में। इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, आ, ठीक है, इतना बहुत है, और मुझे लिखने के लिए जगह थोड़ी ज्यादा चाहिएगी। हम्म, सो बच्चा लोग, हम स्टार्ट करने वाले हैं आज हमारा अपना टॉपिक, हमारा प्यारा सा टॉपिक, जिस टॉपिक का नाम है Share Captial. और जैसे कि मैंने कहा था, मैं आपको ये पर्टिकुलर चैप्टर तीन टॉपिक के अंदर समझाने वाला हूं। तो मैं चाहूंगा अगले तीन वीडियोस आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहेंगे, अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। चलिए, सो जब हम बात करते हैं Share Captial की, सबसे पहला वर्ड आता है what we mean by this word capital. So capital का मतलब होता है ओनर्स फंड। क्या मतलब हो गया कैपिटल का? Owners fund. और जब हमें कहा जाता है शेयर का मतलब क्या होता है, तो शेयर का मतलब होता है small denomination of large capital of a company. एक कंपनी के बड़े सारे कैपिटल के एक छोटे से हिस्से को कहा जाता है शेयर। अब ये शेयर सौ रुपए का भी हो सकता है, ये शेयर दस रुपए का भी हो सकता है, ये शेयर हजार रुपए का भी हो सकता है। तो जब आप एक बड़े सारे कैपिटल के एक छोटे से हिस्से को खरीदते हो तो आप कहते हो कि मैंने इस कंपनी के शेयर्स खरीद लिए। आज की तारीख में ये शेयर्स डिजिटल फॉर्म में होते हैं, डीमैट फॉर्म में होते हैं, जिसको आप इजीली किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के आ, मतलब जेरोधा अकाउंट या डीमैट अकाउंट में जाके आप इजीली उसको बाय कर सकते हो और आप उस कंपनी के ओनर बन सकते हो। आप उस कंपनी के लिए, वो कंपनी आपके लिए आंसरेबल बन सकती है। So this is basically the concept of share capital. जब हम बात करते हैं Share Captial की, आप एक पर्टिकुलर पर्सन Share Captial को इश्यू तीन तरीके से कर सकता है। एक company I mean Share Captial को इश्यू तीन तरीके से कर सकती है। सबसे पहला होता है वो शेयर इश्यू करेगी एट पार, दूसरा होगा वो शेयर इश्यू करेंगे एट प्रीमियम, और तीसरा होगा वो शेयर इश्यू करेंगे at discount. Right, generally discount पे इश्यू करना अलाउड नहीं होता है, at par at premium company issue कर सकती है। तो बेसिक मैथ्स पहले समझते हैं मतलब क्या होता है। एट पार मतलब होता है अगर एक कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू या फिर नॉमिनल वैल्यू जिसे हम बोलते हैं, अगर वो फेस वैल्यू या कंपनी की नॉमिनल वैल्यू, अगर कंपनी की फेस वैल्यू नॉमिनल वैल्यू कुछ भी हो सकती है, या तो दस रुपए होगी या सौ रुपए होगी या एनी पर्टिकुलर अमाउंट, जनरली सौ रुपए होती है। तो अगर सौ की चीज को मैंने सौ में बेचा तो हम बोलते हैं हमने एट पार बेचा। सौ की चीज को अगर हमने एक सौ पच्चीस में बेचा तो हम बोलते हैं हमने प्रीमियम पे बेचा। और सौ की चीज को अगर हम पचानवे में बेच रहे हैं तो हम कहते हैं हमने डिस्काउंट पे बेचा। बट जैसे कि मैंने आपको कहा है डिस्काउंट हमें देना अलाउड नहीं है, तो हम मानेंगे हम या तो एट प्रीमियम बेच रहे हैं या हम एट पार बेच रहे हैं।
अब हमने शेयर्स को इशू किया, बराबर है। अब लोग हमारे शेयर्स को खरीदते हैं, जिसको खरीदना नहीं बोलते उसको बोलते हैं शेयर सब्सक्राइब करना, ठीक है, क्योंकि यहाँ कोई कंपनी शेयर बेचती नहीं है, वो शेयर इशू करती है और सामने वाला शेयर सब्सक्राइब करता है। तो हम बोलेंगे कि सामने वाले ने हमारी कंपनी के शेयर को सब्सक्राइब किया। अब वो हमारी कंपनी के शेयर को तीन तरीके से सब्सक्राइब होते हैं बेसिकली। सपोज करते हैं हमारी कंपनी ने पचास हजार शेयर्स इशू किए, राइट। अब लोगों ने अगर पूरे शेयर खरीद लिए तो उसको कहा जाता है फुल्ली सब्सक्राइब्ड, मतलब लोगों ने पूरे पचास हजार शेयर खरीद लिए। बट अगर लोगों ने ज्यादा खरीदने के लिए पैसे दिए तो उसको कहा जाता है ओवर सब्सक्राइब्ड, मतलब लोगों ने हमें साठ हजार शेयर्स खरीदने के लिए पैसे दे दिए। बट अगर लोगों ने हमारे शेयर्स कम खरीदे हैं तो उसे कहा जाता है अंडर सब्सक्राइब्ड, मतलब सपोज करते हैं लोगों ने सिर्फ हमें 45,000 शेयर्स पे ही पैसा दिया है। तो इस तरीके से it can be possible कि हमारे सारे के सारे शेयर सब्सक्राइब हो गए, फुल्ली सब्सक्राइब, ज्यादा सब्सक्रिप्शन आ गया ओवर सब्सक्राइब, या कम सब्सक्रिप्शन आया है अंडर सब्सक्राइब। अब मजे की बात सुनना, अगर पूरे शेयर बिक गए तो भैया मजा आ गई, ये तो सबसे बढ़िया सिचुएशन है। हम जितने शेयर इशू करना चाहते थे मार्केट में लोगों ने उतने शेयर खरीद लिए, इससे बढ़िया तो क्या होगा जीवन में। बट अगर लोगों ने कम शेयर्स खरीदे हैं तो भैया जितने शेयर्स लोगों ने लिए हैं उतने से काम चलाओ, इसको भूल जाओ, ओवरऑल अमाउंट को भूल जाओ। वैसे कानून कहता है, लॉ कहता है कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन 90% होना चाहिए अगर कंपनी को आगे कंटिन्यू करना है तो। बट अकाउंट्स इतना, ये सब अकाउंट्स के टाइम पे मत सोचना, क्योंकि आज की तारीख में there are guarantors होते हैं, अंडरराइटर्स होते हैं, जो लोग कंपनी के शेयर्स खरीद लेते हैं अगर पब्लिक सब्सक्राइब नहीं करती है तो। तो ये सब लीगल चीजों को हम बाद में पढ़ेंगे, फिलहाल हम अकाउंट्स पढ़ रहे हैं तो अकाउंट्स के व्यू से हमें ये सब नहीं सोचना है। अगर हमारे शेयर अंडर सब्सक्राइब्ड है तो हम ये जानते हैं अंडर सब्सक्राइब्ड है तो जितने शेयर्स हमें मिले उतने से हम काम चलाना चालू कर देंगे। बट मजे की बात तब आती है जब हमारे शेयर्स ओवर सब्सक्राइब्ड होते हैं। अब हमारे शेयर्स अगर ओवर सब्सक्राइब्ड है तो दो बातें होती है, या तो दो आपको एक्सेस अमाउंट मिला है, वो एक्सेस अमाउंट को आपको करना पड़ता है रिफंड, जो एक्सेस अमाउंट आपको मिला उसको आपको करना पड़ता है रिफंड, या फिर आप क्या कर सकते हो, आप उस एक्सेस अमाउंट को कर सकते हो एडजस्ट, मतलब अगले इंस्टॉलमेंट में आप उतना पैसा कम ले लोगे। इस एडजस्ट करने को हमारे अकाउंट्स में कहा जाता है प्रो राटा या फिर प्रोपोर्शनेट, राइट। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ने मुझे एप्लीकेशन पे ज्यादा पैसे भेज दिए, मतलब ज्यादा शेयर्स खरीदने की रिक्वायरमेंट जताई, बट मेरे पास उतने शेयर्स नहीं है, तो जो एक्सेस अमाउंट होगा वो एक्सेस अमाउंट को या तो मैं उसको वापस से लौटा दूँगा विद रिग्रेट नोट कि सॉरी सर आपने हमसे दस हजार शेयर मांगे थे बट हमारे पास सिर्फ आठ हजार शेयर है, तो बाकी के दो हजार शेयर के पैसे हमने आपको रिफंड कर दिए। हमें बहुत अच्छा लगा कि आपने हमारी कंपनी में इतना इंटरेस्ट दिखाया, but we have limited amount of shares, चलेगा। दूसरा तरीका ये हो सकता है, हम उसको कहेंगे कि सर आपने हमको दस हजार शेयर के लिए एप्लीकेशन दिया, पर हमारे पास सिर्फ 8,000 शेयर है, तो दो, 2,000 शेयर हमारे पास आपने एक्स्ट्रा पैसे दे दिए जो हम आपको शेयर्स नहीं दे रहे हैं, वो 2,000 शेयर्स के पैसे हम फिलहाल रख लेते हैं। हम जब आपसे अगला इंस्टॉलमेंट मंगवाएंगे तब आप ये वाला हिसाब उसमें सेटल कर लेना, इतने पैसे हमको कम भेज देना। इसे कहा जाता है प्रोराटा। अब आपके मन में सवाल आ रहे होंगे कि क्या सर शेयर्स के पैसे भी इंस्टॉलमेंट में मंगवाते हैं? तो हाँ बच्चा लोग, शेयर्स के पैसों को भी हम लोग इंस्टॉलमेंट में मंगवाते हैं। अब ये इंस्टॉलमेंट बेसिकली होते हैं 5। पहले इंस्टॉलमेंट को कहा जाता है एप्लीकेशन मनी। क्या बोलेंगे भैया? Application money. दूसरे इंस्टॉलमेंट को कहा जाता है अलॉटमेंट मनी। तीसरे इंस्टॉलमेंट को कहा जाता है फर्स्ट कॉल मनी। चौथे इंस्टॉलमेंट को कहा जाता है सेकेंड कॉल मनी और आखिरी इंस्टॉलमेंट को कहा जाता है फाइनल कॉल मनी। इस तरीके से हम हमारे शेयर्स के पैसों को 5 इंस्टॉलमेंट में मंगवा सकते हैं। Let us suppose हमारा शेयर है 100 रुपए का, तो मैंने एप्लीकेशन पे मंगवाए 10, अलॉटमेंट पे मंगवाए 20, फर्स्ट कॉल पे मंगवाए 20, सेकंड कॉल पे मंगवाए 25, फाइनल कॉल पे मंगवाए 25। इस तरीके से टोटल कितना हो गया भैया? पचास, सॉरी सौ, पूरे 100 रुपए हमने मंगवा लिए इंस्टॉलमेंट के अंदर। अब मजे की बात सुनना, ये इंस्टॉलमेंट मैक्सिमम 5 हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं दोस्तों? मैक्सिमम 5। और मिनिमम कितने हो सकते हैं इंस्टॉलमेंट? 1। ना 5 से ज्यादा ना 1 से कम। 1 से कम तो लॉजिकली भी नहीं हो सकते हैं। मतलब अगर हम चाहे तो पूरा का पूरा 100 रुपया एप्लीकेशन में मंगवा सकते हैं, अगर हम चाहे तो। और अगर हम चाहे तो 2 इंस्टॉलमेंट में मंगवा लेंगे 50-50 करके। हम चाहे तो 3 इंस्टॉलमेंट मंगवा ले, 4 मंगवा ले, 5 मंगवा ले, पर हम 6 इंस्टॉलमेंट मंगवा सकते नहीं है। This is basically termed as instalment method. अब क्या हो रहा है सुनना। पिछली बार मैंने आपको बताया था कि हमने 10,000 शेयर्स इशू किए थे, हमने उससे एप्लीकेशन मंगवाया 10 रुपए का, तो उस बंदे ने हमको 10,000 शेयर पे 10 रुपए दे दिए, यानी कि उस बंदे ने हमको दे दिए 1 लाख रुपए, जबकि मैंने उसको सिर्फ 8,000 शेयर अलॉट किए हैं। तो 8,000 पे 10 यानी कि मैंने सिर्फ 80,000 रुपए के शेयर्स दिए, यानी कि उसके 20,000 रुपए आपके पास एक्स्ट्रा पड़े हैं। अब आप क्या करोगे, आप उससे कहोगे भैया ये 20,000 की दो बातें हो सकती है, या तो ये 20,000 तू बैंक के थ्रू हमसे रिफंड ले ले, बराबर है, या इस 20,000 को हम एडजस्ट कर देते हैं। एडजस्ट कर देते हैं मतलब क्या हुआ, अगली बार जब आपसे वापस से 8,000 शेयर के ऊपर अलॉटमेंट के 20 रुपए मंगवाएँगे, यानी कि हम मंगवाने वाले हैं 8,000 के ऊपर 20, यानी कि 1,60,000 रुपए। तब आप क्या करना, आप बोलना भैया 1,60,000 में से आपके पास ऑलरेडी मेरे 20,000 जमा थे, तो मैं आपको बाकी बचा कुछ अमाउंट यानी कि 1,40,000 ही दूँगा। और हम बोलेंगे सही बात है, done, that is pro rata. Pro rata कोई रॉकेट साइंस नहीं है। लोग आपको डराते हैं प्रो राटा प्रो राटा, कहीं का प्रो राटा। सिंपल सी लॉजिकल बात है कि अगर किसी बंदे ने पहले इंस्टॉलमेंट में ज्यादा पैसे दे दिए तो अगले इंस्टॉलमेंट में उतना कम देगा। नॉर्मली वैसा ही होता है ना, दुनिया का काम ही है ये भैया। मेरे पास एक दिन सुबह उठ के मेरा वॉचमैन आया, साहब गाड़ी धोने के पैसे दो। मैंने बोला ठीक है, कितने हुए? उसने बोला 900 रुपए। मैंने देखा मेरे वॉलेट में पाँच सौ पाँच सौ के दो नोट थे, मैंने उसको पाँच सौ पाँच सौ के दो नोट दे दिए। उसने बोला साहब मेरे पास 100 रुपए छूटा नहीं है। मैंने बोला कोई बात नहीं, अगले महीने देख लेंगे। इसका मतलब क्या होगा, जब अगले महीने वो मेरे पास आएगा, वो मुझे बोलेगा साहब गाड़ी धोने के पैसे दो, मैं बोलूँगा 100 पहले के बाकी थे, बराबर है, हाँ तो चल भैया ये पकड़ 800 रुपए। मतलब जो पिछले की बार के 100 एक्स्ट्रा थे उसको हमने इस बार एडजस्ट कर लिया। इसमें क्या नया है, पूरी दुनिया ऐसे करती है, हर छोटी मोटी चीज पे हम ऐसे करते हैं। 5 10 20 50 रुपए के ही रह जाते हैं, हम बोलते हैं अगली बार एडजस्ट कर लेंगे। This is pro rata, इसमें कोई भी नया रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही सिंपल बहुत ही इजी चीज है जिसे कहा जाता है प्रो राटा। बच्चा लोग आपसे रिक्वेस्ट है, अगर Share Captial का बेस आपको नहीं आएगा तो आगे के क्वेश्चंस बहुत परेशान करेंगे। तो अगर समझ में नहीं आ रहा है, रिवीजन चाहिए, वीडियो को फिर से पीछे ले जाओ, फिर से सुनो। जब तक कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं हो तब तक आपको मेहनत करनी है इस टॉपिक पे ही, आगे भागने की जल्दी करना मत। चलिए आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। अब हम लोगों ने शेयर इशू कर दिए हैं, अब चलिए एंट्रीज कैसे करना वो देखते हैं। तो मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन क्रिएट कर रहा हूं, एक सम क्रिएट कर रहा हूं, और मैं चाहूँगा आप लोग उस सम को अच्छे से ध्यान दें। आ, मैं सम आप बोलो तो इलस्ट्रेशन में से भी ले सकता हूं, चलो जान दो इलस्ट्रेशन को छोड़ो, मैं क्वेश्चन खुद यहाँ पे क्रिएट करता हूं और मैं आपको पूरा क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो एक काम करते हैं, हमारे टेक्स्ट बुक को हम बंद कर देते हैं, भैया आपकी जरूरत खत्म हो गई है, हम हमारे बोर्ड को बड़ा कर देते हैं। चलिए तो अब हम लोग एक पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ पे क्रिएट करेंगे और उस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। हम ये समझेंगे कि अकाउंट्स की जनरल एंट्री कैसे होती है Share Captial chapters के अंदर। मैं एक क्वेश्चन आपके लिए क्रिएट कर रहा हूं इस तरफ, तो मेरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। ए लिमिटेड एक कंपनी का नाम है, issued 10,000 shares of rupees hundred each. ठीक है भैया, ए लिमिटेड ने हंड्रेड रुपीज के शेयर इशू किए हैं। आगे बढ़ते हैं। Money was called as follows in the following instalment. Application पे उसने मंगवाए टेन रुपीज, अलॉटमेंट पे मंगवाए ट्वेंटी रुपीज, फर्स्ट कॉल में मंगवाया थर्टी रुपीज, सेकेंड कॉल में मंगवाया टेन रुपीज और फाइनल कॉल में मंगवा लिया बाकी बैलेंस अमाउंट। कितना हो गया? तीस और दस चालीस, चालीस और तीस सत्तर, यानी बाकी बच गया तीस रुपए फाइनल कॉल के अंदर। कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अब हमें कहा गया है आपको इस पूरे टॉपिक की जनरल एंट्री पास करके हमको दिखानी है। तो क्वेश्चन समझ लीजिए, हमारे पास कितने शेयर्स थे? दस हजार शेयर्स थे, एक शेयर सौ रुपए का है। हमने पैसे मंगवाए हैं पांच इंस्टॉलमेंट्स के अंदर। बहुत ही बेसिक, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। आपको कहा गया है कि इसकी एंट्रीज पास करके दिखाइए। चलिए हम स्टार्ट करेंगे एंट्रीज पास करने से। सबसे पहली एंट्री होती है हमारी, हमको बैंक से पैसा मिल रहा है। तो सबसे पहले क्या होता है, देखो इसको एक स्टोरी की तरह याद करो, स्टोरी की तरह याद करना वरना बहुत बार गड़बड़ी करते हो। तो स्टोरी कुछ इस तरीके से है। सपोज करो मैं एक फलाना फलाना कंपनी का सीईओ हूँ, राइट। अब मेरी कंपनी को अपने शेयर्स इशू करने हैं, आईपीओ लाना है मार्केट में, तो मैं आऊंगा टीवी में, ठीक है। ये प्रैक्टिकल होता नहीं है ऐसा, मैं आपके लिए स्टोरी क्रिएट कर रहा हूँ, ओके। सो मैं आऊंगा टीवी में, मैं टीवी में आके आप सबको अपनी कंपनी के बारे में बताऊंगा कि भैया देखो मेरी ये फलाना फलाना कंपनी, मेरी कंपनी का ये काम है, मेरी कंपनी का वो काम है, मेरी कंपनी का ये विजन है, मेरी कंपनी का ये मिशन है। ऐसे करके मैं आपको अपनी कंपनी के बारे में इंट्रोडक्शन दूंगा, जिससे आप लोग मेरी कंपनी के बारे में पॉजिटिव हो, आप लोग मेरी कंपनी के बारे में मोटिवेटेड हो। तो मैं आपको अपनी कंपनी के बारे में बताऊंगा। फिर मैं क्या करूंगा, फिर मैं आपको कहूंगा कि भैया अब हमारी कंपनी को और एक्सपेंड करना है, जिसके लिए हमें और पैसा चाहिए। आप अगर चाहते हो हमारी कंपनी में मालिक बनना, आप चाहते हो हमारे साथ आगे बढ़ना, आप चाहते हो हमारे साथ ग्रो होना, तो चलिए भैया हमारी कंपनी के शेयर्स आप भी खरीद लीजिए। फिर मैं आपको बताऊंगा अगर आपको मेरी कंपनी के शेयर्स खरीद रहे हैं तो ये ये इंस्टॉलमेंट रहेगा, ये ये प्रोसेस रहेगा। हमारी कंपनी की ज्यादा डिटेल्स अगर आपको चाहिए तो प्रोस्पेक्टस हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना और सोच लो समझ लो, जिसको शेयर लेना है पैसा भेजना चालू कर देना। इतना बोल के मैं चला जाऊंगा। अब लोग मेरी कंपनी के बारे में रिसर्च करेंगे, कंपनी के बारे में सारे रेशियोज देखेंगे, अकाउंट्स देखेंगे, फलाना ढिमका हजार चीजें होती है, देखेंगे भैया कंपनी में दम तो है। अब लोग मेरी कंपनी के शेयर्स खरीदने के लिए मुझे पैसे भेजना चालू करेंगे। मैंने मंगवाया सिर्फ दस रुपए एप्लीकेशन के, तो अब दुनिया जहां के लोग मेरे को पैसा भेजेंगे। अभी हम ये नहीं गिनते कितने शेयर्स के पैसे आ गए या कितने शेयर्स बचे, वैसा नहीं होता। हमारा अभी तक पूरा का पूरा आईपीओ ओपन है, हम हर जगह से जो पैसा आ रहा है हमारे बैंक में आने दे रहे, आने दे रहे, आने दे रहे हैं। तो मेरी पहली एंट्री होती है बैंक में पैसा आएगा तो bank account debit to अब ये पैसा हमें बहुत सारे लोग दे रहे हैं, ए दे रहा है, बी दे रहा है, सी दे रहा है, डी दे रहा है, पिंकी दे रही है, पप्पू दे रही है, कितने सारे लोग हमें ये पैसा दे रहे हैं। हम सबके अलग-अलग नाम नहीं लिखते हैं, हम सबके नाम लिखते हैं एक लेजर के अंदर, एक रजिस्टर के अंदर लिख देते हैं और यहाँ पे उस रजिस्टर की सिंगल एंट्री कर देते हैं टू शेयर एप्लीकेशन। हम लिख देंगे कि हमारे दस हजार शेयर लोगों ने खरीद लिए और लोगों ने हमको दस रुपए पर शेयर भेजा है, यानी कि लोगों ने हमें एक लाख रुपए भेज दिए, तो हम लिख दिया हमको एक लाख रुपए मिल गए। आ रही है बात समझ में? हमें एक लाख रुपए मिल गए, खत्म बात। अब अगर आपको जानना हो कि किस किस ने भेजे, तो भैया मैं एक एक नाम नहीं लिखूंगा, आपको ज्यादा पंचायती है, जाओ शेयर एप्लीकेशन रजिस्टर उठा के देख लो, उसमें सारे नाम लिखे हुए कि किस आदमी ने कितने शेयर्स खरीदने के लिए कितना पैसा मुझे दिया है। अब इसके साथ क्या हुआ, अब इस एंट्री का लॉजिक भी समझो। बैंक से पैसा आ रहा है, debit what comes in, credit the giver. Share application वाले सारे के सारे लोग मेरे क्रेडिटर है, क्योंकि उन्होंने मुझे पैसे दे दिए, मैंने अभी तक उनको कुछ भी दिया नहीं है। तो अब मेरा क्या फर्ज बनता है? मेरा फर्ज बनता है कि चलो भैया आप लोगों ने मुझे पैसे दिए हैं, अब मैं आपको अपनी कंपनी में हिस्सा दे रहा हूं, मतलब मैं आपको मेरी कंपनी का मालिक बना रहा हूं। तो मेरी सेकेंड एंट्री होती है शेयर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट। मैंने जिस जिन लोगों ने मुझे शेयर एप्लीकेशन का पैसा दिया उनको मैं अब डेबिट कर रहा हूं। मैं उनको कह रहा हूं कि अब आप मेरे डेटर, अब आप मेरे क्रेडिटर नहीं हो। क्यों नहीं हो? क्योंकि भैया आप तो मेरे ओनर हो, मैं आपको शेयर कैपिटल में हिस्सा दे रहा हूं, यानी कि दस हजार इंटू दस, यानी कि एक लाख का आप मेरी कंपनी में अब हिस्सा रखते हो, आप मेरी कंपनी में इतने ओनर बन चुके हो। और इसी के साथ एप्लीकेशन खत्म हो गया और इस पर्टिकुलर चीज का सेटलमेंट हो गया। अब क्या होगा, पंद्रह दिन गए, महीने गए, दो महीने गए, छह महीने गए, depending on the company. Company को अब और पैसों की जरूरत पड़ी तो कंपनी क्या करती है, प्रेम पत्र लिखती है, मेरे प्यारे शेयर होल्डर्स, आप लोगों ने मेरी कंपनी में शेयर्स खरीदने के लिए एप्लीकेशन का पैसा दिया था, अब वो घड़ी आ गई है जब आपको मेरी कंपनी के शेयर्स को आगे पैसा भेजना पड़ेगा, मेरी कंपनी को आगे पैसा भेजना पड़ेगा और आपको मुझे भेजना पड़ेगा क्या, अलॉटमेंट का पैसा। तो चलो भैया अलॉटमेंट का पैसा भेजना चालू करो, मैं तुम सबसे अलॉटमेंट का पैसा मांगता हूं, कंपनी है इसलिए मांगती हूं, और मुझे पता है आप लोग मुझे पैसा भेज दोगे, इसलिए मैं आपको पहले से ही कैपिटल में हिस्सा दे रही हूं। तो हमारी थर्ड एंट्री होगी, हमने शेयर अलॉटमेंट के लिए सब लोगों से पैसा मांगा है, यानी कि सब लोग हमारे डेटर है, यानी कि दस हजार इंटू कितने रुपए अलॉटमेंट पे, बीस रुपए, यानी कि दो लाख रुपए के लिए आप सब मेरे डेटर हो। क्यों डेटर हो? क्योंकि मैं आपको पहले से ही शेयर कैपिटल में हिस्सा दे रहा हूं, मैंने आपको पहले से ही शेयर कैपिटल में हिस्सा दे दिया है दो लाख रुपए का।
अब क्या होगा, आपको नोटिस मिली, आप सब लोग मुझे पैसा भेजोगे, तो मेरी नेक्स्ट एंट्री क्या होगी? मेरी नेक्स्ट एंट्री होगी बैंक से पैसा आ गया, हमें बैंक से पूरा पैसा मिल गया, दस हजार शेयर के ऊपर बीस रुपए, और अब आप मेरे डेटर नहीं रहे तो शेयर अलॉटमेंट वाले में हमने जिन जिन लोगों को डेबिट किया था उनको हमने फिर से क्रेडिट कर दिया, क्योंकि आप मेरे डेटर नहीं रहे, यानी कि दो लाख और दो लाख। इसके साथ मेरा अलॉटमेंट का भी काम समाप्त हो गया, ये भी डन हो गया, बराबर है। अब मजे की बात सुनना, बहुत सारे बच्चे मुझे पूछते हैं सर आप ये जो ब्रैकेट्स लिखते हो, क्या ये ब्रैकेट्स लिखना जरूरी है? Is it important to do this bracketing? Of course it is important, it is part of a working. और वर्किंग के भाड़ में मैं आपको एक चीज और बताता हूं, आगे जाके जब सम बड़े आएंगे, फोरफीचर आएगा, रीइश्यू आएगा, अरियर्स आएगा, एडवांस आएगा, तब ये ब्रैकेट आपको हमेशा सही आंसर लाने में मदद करेगी। सो प्लीज ब्रैकेट्स लिखते रहो, टाइम नहीं लगता है, कैलकुलेशन दिमाग में चलता रहता है, बहुत क्विक काम होता है। चलिए अब अलॉटमेंट खत्म हुआ, अब हमारी बात आएगी हमें मंगवाना है फर्स्ट कॉल का पैसा। सेम एंट्री करेंगे हम लोग जो हमने पहले किया, हम भेजेंगे प्रेम पत्र, हम बोलेंगे भैया शेयर फर्स्ट कॉल के लिए आप सब लोग मेरे डेटर हो, क्योंकि मैं आपसे मांगता हूं दस हजार शेयर के ऊपर कितने रुपए भैया, तीस रुपए, यानी कि मैं आप सब लोगों से मांगता हूं तीन लाख रुपए। और क्यों मांगता हूं? क्योंकि मैं पहले से आपको शेयर कैपिटल में हिस्सा दे रहा हूं, मैंने पहले से आपको कैपिटल में हिस्सा दे दिया तीन लाख का, बराबर है। अब क्या होगा, लोगों को भैया नोटिस मिल गई है, लव लेटर मिल गया हमारा, प्रेम पत्र मिल गया है कि भैया फर्स्ट कॉल के तीन, तीस रुपए के हिसाब से तीन लाख रुपए भेजो। लोग अब पैसा भेजना चालू करेंगे, तो हमारी नेक्स्ट एंट्री आने के सिक्स्थ एंट्री होती है, बैंक से पैसा आ गया और जो लोग पहले हमारे डेटर थे शेयर फर्स्ट कॉल वाले, वो अब डेटर नहीं रहे, क्योंकि सब लोगों ने हमें पैसा भेज दिया है। दस हजार इंटू तीस यानी कि तीन लाख और तीन लाख। आ गई बात समझ में? खत्म हो गया भैया, फर्स्ट कॉल भी आ गया, ये खत्म यहाँ पे। अब आगे सेकंड कॉल मंगवाना है, same entry, share second call to share capital, bank to share second call. Final call मंगवाना है, same entry, share final call to share capital, bank to share final call. खत्म सम। इतना इजी ही है। हाँ, थोड़े बहुत टेक्निकल पॉइंट ऐड होंगे, बट अगर आपको बेसिक आता है, अगर आपका फाउंडेशन स्ट्रांग है, ये चैप्टर कभी भी आपको फ्यूचर में परेशान करने वाला नहीं है। सो गाइस ध्यान देना, this is a very easy chapter, this is a very easy topic. और मैं आपको वादा करता हूं मेरे साथ रीस्टार्ट सीरीज में बने रहो। तीन दिन बाद में आप खुद कहोगे सर क्या शेयर कैपिटल बच्चों का खेल है, आराम से हमको आता है। बस आप खाली मेरे साथ लगे रहिए, डटे रहिए, बने रहिए। चैप्टर कभी भी हार्ड होता नहीं है अगर आपको उस चैप्टर का कॉन्सेप्ट आता हो तो।
तो चलिए, ये था मेरा आज का वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको सिर्फ बेसिक सिखाया Share Captial के बारे में। अगले वीडियो में हम सीखने वाले हैं calls in arrears, calls in advance के बारे में, उसके बाद में हम सीखने वाले फोरफीचर्स के बारे में, उसके बाद में हम सीखने वाले रीइश्यूज के बारे में। यानी कि ये सफर थोड़ा सा लंबा रहेगा, चैप्टर थोड़ा सा अच्छा है, बट मैं आपसे वादा करता हूं मेरी सीरीज खत्म होते होते आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा और जिस तरीके से ये चैप्टर मेरा फेवरेट चैप्टर है, आपका भी फेवरेट चैप्टर बनने वाला है। चलिए भाइयों, तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।